हाय गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ iPhone XR में iOS 17 में जो बैटरी ड्रेन हो रहा है इसका सोल्यूशन। ये iPhone XR है जो कि मैंने 14 Pro में कन्वर्ट किया है। सो, इसकी मैंने कस्टम हाउसिंग इंस्टॉल कर रखी है। आप धोखा ना खाना कि ये 14 Pro है, 14 Pro नहीं XR है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको अबाउट सेक्शन दिखा दूँ कि कईयों लोगों को अभी भी भरोसा नहीं आ रहा कि ये 14 है, नहीं 14 नहीं XR है, sorry. Okay so okay anyway so यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो, सीरियल नंबर ये है और मॉडल नंबर ये है और मॉडल नेम XR है। ओके एनीवे स्टार्ट करते हैं अपनी बैटरी ड्रेन की प्रॉब्लम को। दोस्तों सबसे पहला इशू जो मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ बैटरी ड्रेन का, वो है आईफोन का बैकग्राउंड में बैटरी लूज़ करना या फिर जब हम फ़ोन को यूज़ करें हैं तो एक्सेसिव बैटरी यूज़ करना। सो, सबसे पहले गाइज आपको जाना है सेटिंग्स में और फिर जाना है स्क्रीन टाइम में। सबसे पहला फीचर आपको ये ऑफ करना है iOS 17 का स्क्रीन डिस्टेंस का। अगर आपके केस में ये ऑलरेडी ऑफ है तो ठीक है, अगर नहीं, काफ़ी लोगों ने ऑन कर रखा है तो इसको ऑफ कर देना है, because iOS 17 में जो फेस आईडी के जो सेंसर्स हैं ये इस फीचर को ऑन करने के लिए हर टाइम काम करते रहते हैं। इसका मतलब ये है कि आईफोन जो है डिटेक्ट करता रहता है कि ये बंदा अपने फ़ोन को कितनी पास से देख रहा है, कितनी दूर से देख रहा है फेस आईडी के सेंसर्स के द्वारा। ये जो ऊपर सेंसर्स हैं ना सारे के सारे, इनसे ये फ़ोन जो है डिटेक्ट करता रहता है और बैकग्राउंड में सेंसर वर्क करते रहते हैं। इसको आपको ऑफ कर देना है तो आपका आपका जो आईफोन है वो अपनी एक्सेस यूजेज को लिमिट कर सके। उसी के साथ साथ गाइज आपको जो है अपने फ़ोन में सीरी काफ़ी लोग यूज़ करते हैं और काफ़ी लोग यूज़ नहीं करते हैं। मैं सीरी को आ, कुछ ज़्यादा यूज़ नहीं करता, लेकिन जस्ट कभी-कभी हफ्ते में एक आध बार यूज़ हो जाती है। लेकिन कई लोग फ़ोन में सीरी यूज़ ही नहीं करते। ओके, सो वो क्या कर सकते हैं, अपनी सेटिंग्स में जाओ और सीरी एंड सर्च वाले सेक्शन पर जाकर इसको ऑफ कर दो, लिसन फॉर हे सीरी को। क्योंकि कई लोगों के जैसे पेरेंट्स वगैरह हमारे, वो आईफोन तो यूज़ कर रहे हैं लेकिन सीरी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते। जो यूज़ करते हैं वो ठीक है, लेकिन जो यूज़ नहीं करते वो इसको ऑफ कर दो। इससे क्या होगा कि अगर हम इस चीज़ को ऑन रखेंगे ना तो हमारा जो आईफोन है वो चौबीसों घंटे बैकग्राउंड में जो माइक्रोफोन को एक्टिव रखेगा। Microphone in the sense iPhone में तीन तीन माइक होते हैं, एक ये रहा, एक इसके ऊपर है, एक बैकग्राउंड में है, ठीक है। सो तीनों माइक्रोफोन्स को एक्टिव रखेगा और जहाँ से उसको पता चलेगा कि हे सीरी की डिटेक्शन हो रही है वो हे सीरी एक्टिवेट करवाएगा। इसलिए सजेशन ये है कि इसको ऑफ कर दो जो लोग नहीं यूज़ करते, क्योंकि इससे आपका बैकग्राउंड में माइक्रोफोन यूज़ नहीं होगा और आपका जो फ़ोन है ना वो हे सीरी डिटेक्शन में नहीं लगा रहेगा। दोस्तों वाइब्रेशंस का बहुत ज़्यादा रोल है हमारे फ़ोन की बैटरी को यूज़ करने में, खाने में। सो बेसिकली आईफोन में हर जगह हैप्टिक्स जुड़े हुए हैं। जैसे मैं वॉल्यूम अप कर रहा हूँ तो हैप्टिक्स यहाँ पर फील हो रहे हैं, यहाँ मैं एप्लीकेशन को लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो भी मुझे हैप्टिक्स फील हो रहे हैं, फेस आईडी को अनलॉक कर रहा हूँ तो भी मुझे हैप्टिक्स फील हो रहे हैं, फ़ोटो क्लिक कर रहा हूँ तो भी सेंसर के साथ मेरे को हैप्टिक्स फील हो रहे हैं। हर जगह पर हैप्टिक्स जो है वाइब्रेशंस जुड़ी हुई हैं।
कीबोर्ड में कुछ टाइप कर रहा हूँ तो भी हैप्टिक्स जुड़े हुए हैं। सो दोस्तों, आप कईयों में हैप्टिक्स को, हैप्टिक्स इन द सेंस जो वाइब्रेशंस रहती हैं उनको लिमिट कर सकते हो। जैसे साउंड्स एंड हैप्टिक्स में जाकर आप कीबोर्ड एंड फीडबैक में जाकर हैप्टिक्स अगर आपके ऑन है तो इसको ऑफ कर दो, या फिर आप मैनुअली हैप्टिक्स वाले ऑप्शन पर जाकर ऑलवेज प्ले या प्ले इन साइलेंट मोड या don't play in silent mode या नेवर प्ले के ऊपर आप सेट कर सकते हो। बाय द वे, अगर आपके पास एप्पल वॉच है तो आप इसको नेवर प्ले के ऊपर सेट कर सकते हो, वरना नहीं है तो वैसे तो मैं सजेशंस दूंगा हैप्टिक्स एक्टिवेट ही रखो। बाय द वे, कीबोर्ड वगैरह के हैप्टिक्स ऑफ कर दो, जिसके कारण आपको हर बार जो है आपका जितनी बार भी आप कीज़ क्लिक कर रहे हो आपका फ़ोन वाइब्रेशन देने की ज़रूरत नहीं है, आप जो है मैनुअली भी ऐसे नोट डाउन कर सकते हो। फोर्थ पॉइंट है ऑटो ब्राइटनेस। दोस्तों, काफ़ी लोगों के लिए ऑटो ब्राइटनेस हेल्पफुल साबित होती है, काफ़ी लोगों के लिए हेल्पफुल साबित नहीं होती बैटरी ड्रेन को बचाने में या इसकी यूजेज को और बढ़ाने में। सो बेसिकली ये अपने अपनी गेम पर डिपेंड है कि हम फ़ोन you, कैसे यूज़ करते हैं। काफ़ी लोग होते हैं जो फ़ोन की ब्राइटनेस को डिम करके रखते हैं, उनके लिए ऑटो ब्राइटनेस बिल्कुल भी काम की नहीं है। लेकिन जो मेरे जैसे फ़ोन की ब्राइटनेस की तरफ ध्यान ही नहीं देते, ऑटोमेटिकली फ़ोन के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं कि ऑटोमेटिकली फ़ोन ब्राइटनेस बढ़ा देगा, कम कर देगा, वो लोग ऑटो ब्राइटनेस को ऑन रखो। और जिनको हमेशा ब्राइटनेस कम चाहिए वो हमेशा ऑफ रखो। इससे क्या होगा कि जब उनको सनलाइट में जाना है तो वो ऑटोमेटिकली ब्राइटनेस को मैनुअली इंक्रीज़ कर देंगे, तब डिक्रीज़ कर देंगे जब नहीं चाहिए। सो, मेरे जैसे लोग जो डिपेंडेंट फ़ोन के ऊपर हैं ब्राइटनेस को लेकर, वो ऑटो ब्राइटनेस को ऑन रखो। नेक्स्ट जो है वो लाइव वॉलपेपर्स का है। iOS 17 में हमें लाइव वॉलपेपर्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। iOS 17 के बैटरी ड्रेन को हटाने के लिए आपको लाइव वॉलपेपर्स अवॉइड करने हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जो लाइव एक्टिविटीज़ है ना वो हमारे बैकग्राउंड में बैटरी ज़्यादा ड्रेन करती हैं as comparison to zero. So दोस्तों, लाइव एक्टिविटीज़ जैसे कि ज़ोमैटो वगैरह की या ऊबर ईट्स की जो हम ऑर्डर करते हैं तो हमें अब नोटिफिकेशन में लाइव एक्टिविटीज़ देखने को मिलेंगी। सो, आप उन एप्लीकेशंस को लिमिट कर सकते हो अगर आपको लिमिट करना है। बाय द वे जस्ट उतनी ही देर के लिए ही एक्टिविटी प्ले होगी जब तक वो ऑर्डर आ रहा है। जैसे ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा आपकी लाइव एक्टिविटीज़ बंद हो जाएगी और इतनी भी लोकेशन एक्सेस नहीं होगी। Last but not the least, अपनी जो लोकेशन एक्सेस है ना, विजेट्स को आपने जो दिए हैं लॉक स्क्रीन के, चाहे वो होम स्क्रीन के हो, उनको लिमिट कर दो, उनकी एक्सेस को बंद कर दो। जैसे मैंने अपनी लोकेशन सर्विसेज इस विजेट को बंद की है, क्योंकि जब मेरे को चेक करना है वेदर मैं मैनुअली जाकर चेक कर लूँगा। आईफोन में बहुत ज़्यादा बैकग्राउंड में लोकेशन जो है विजेट्स यूज़ करते हैं। इसी तरीके का एक last bonus tip, significant locations को ऑफ रखो। इससे क्या होगा कि आपको सिंपली जाना है सेटिंग्स में, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में, लोकेशन सर्विसेज में जाकर swipe up करके सिस्टम सर्विसेज पे जाकर सिग्निफिकेंट लोकेशंस को ऑफ रखो। इससे आपका आईफोन बैकग्राउंड में आपकी एक्सेस नहीं करेगा लोकेशन को। ये हैं फाइव से सिक्स ऐसे टॉपिक्स या ट्रिक्स एंड टिप्स जिससे आप अपने आईफोन की बैटरी यूजेज को बचा सकते हो बैकग्राउंड में ड्रेन होने से। आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching, thank you so much.